हलो एवरिबड़ी, कई बार हम सोचते हैं, जब हम खासकर प्लांट्स लगाते हैं, ट्रीज लगाते हैं, तो कई लोग हमें ऐसे मिलते हैं, जिनको हम इनवाइट करते हैं, कि आप आईए, फिर वो कहते हैं, हमारे के लगा देने से क्या होगा, उस तेम पे मैं बस बहुत ही स जब समुद्र के पास गया, तो मेरे को दिखा इतना बड़ा समुद्र है, इतना विशाल होता है, कि हमारा एक्जिस्टेंस या हमारे जैसे हजारों लोग वहां पे बीच वे थे, किसी का कोई एक्जिस्टेंस नहीं उसके सामने है, इंफ्रेंसी ड्रो करना चाहता हूँ कि प्रकृती, समुद्र भी प्रकृती है, उसी तरह से जंगल भी भरती, सब कुछ, universe, everything is प्रकृती, इसके सामने हमारा एक्जिस्टेंस है ही नहीं, कुछ भी नहीं है, मतलब एक हाथी के आगे चीटी का भी जो एक्जिस्टेंस होता है, वो भी नहीं है हमारा, तो हम कौन हो कि मेरे लगा देने से क्या होगा, मेरे नहीं लगा देने से क्या होगा, we are not in a position, मैं यह कहना चाहता हूँ, कि इस चीज को सोचने से अच्छा है, कि कर लेते हैं, इसको करना चाहिए, इसलिए नहीं करना चाहिए, कि मेरे लगाने से क्या होगा, या नहीं लगाने से क्या हो अगर हम यह सोचते हैं तो इसका मतलब है कि हम अपने आपको इंपोर्टेंस दे रहे हैं, we are not important for प्रकृति, नेचर के लिए हमारा कोई existence नहीं है, हमारे जैसे कितने species आए, कितने extinct हो गए, उनका आता पता नहीं है, फॉसिल्स दग नहीं मिलता होगा, कहीं हिस्ट्री में धर साफ हो जाएंगे, या ग्रेज्वली साफ हो जाएंगे, so don't think above nature, plantation करना बहुत अच्छी चीज है, आप करिए, मौका मिलता है, किसी ने अगर आपको invite किया है, तो बहुत अच्छी बात है, time spare करिए, क्योंकि हर काम के लिए आप time spare करते हैं, movie देखने के लिए, marketing, shopping, सब के सोने के लिए, सोने के लिए विस्पेर करते हैं, कई बात चुट्पी होती है, तो उपर में सो गए, इसी तरह के से plantation is very important, आपके लिए, हमारे लिए, हमारे लिए, हमारे existence के लिए important है, ना कि ये नेचर को बचाने के लिए, हम इतने बड़े नहीं है, कि हम क्या लगा पूरे जिंदगी में पूरा एक organization बना के उससे क्या हो जाएगा, उतने पड़ तो रोज कर जाते हैं, think about it, we are not above nature, हम एक, कुछ भी नहीं है, एक भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, we are nothing, thank you.